Dear student, good morning all of you. Pratyogita sansar में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा अध्ययन विषय है agriculture geography यानी कि कृषि भूगोल, और इसके अंतर्गत हम अध्ययन करेंगे श्वेत क्रांति, पीली क्रांति और नीली क्रांति, white revolution, yellow revolution और blue revolution. तो भारत सरकार ने जिस प्रकार खाद्य फसल जैसे कि चावल, गेहूं, ज्वार, मक्का, बाजरा, इन सभी के उत्पादन में वृद्धि लाने के लिए हरित क्रांति का योजना चलाया, उसी प्रकार आपके दूध उत्पादन, मत्स्य पालन और आपकी जो तिलहन फसल है उनमें वृद्धि लाने के लिए श्वेत क्रांति, पीली क्रांति और नीली क्रांति की योजना चलाए हैं। तो इनके बारे में विस्तार से अध्ययन करते हैं। सबसे पहले अध्ययन करेंगे श्वेत क्रांति की। भारत सरकार ने दूध और जो दूध उत्पादन है उनको बढ़ाने के लिए श्वेत क्रांति जो कार्यक्रम है उसका प्रारंभ किया। भारत सरकार द्वारा जो दूध उत्पादन के लिए जो प्रयास किया गया उसी को श्वेत क्रांति नाम दिया गया है, यानी कि दूध के उत्पादन के लिए जो प्रयास है उस, उसी का नाम क्या है, श्वेत क्रांति है। भारत सरकार द्वारा यह जो योजना है इसका प्रारंभ जो है ऑपरेशन फ्लड योजना के नाम से किया गया और ऑपरेशन फ्लड योजना प्रथम जो है इसका शुरुआत 1970 में 10 राज्यों को लेकर हुआ। इन राज्यों में राष्ट्रीय डेयरी विकास योजना के तहत डेयरी की स्थापना की गई और इसके अंतर्गत मुंबई, दिल्ली, चेन्नई, कलकत्ता में मदरसे डेयरी की स्थापना की गई। यानी कि ये जो मत्स्य सॉरी दूध उत्पादन जो योजना है जिसे हम श्वेत योजना के नाम से जानते हैं या श्वेत क्रांति के नाम से जानते हैं, इसका प्रारंभ कब किया गया था? 1970 में किया गया था। और किसके अंतर्गत? ऑपरेशन फ्लड योजना के अंतर्गत। इसके अंतर्गत क्या किया गया? राष्ट्रीय डेयरी विकास किया गया, यानी कि डेयरी फार्मों की स्थापना की गई और प्रारंभ 10 राज्यों से हुआ। इसके पश्चात है उन्नीस सौ उन्यासी में ऑपरेशन फ्लड योजना द्वितीय चलाया गया, जिसमें आठ सौ पचासी करोड़ रुपए की लागत की गई इसमें, यानी कि लागत लगाया गया, जिसे 7 वर्षीय योजना कार्यक्रम के रूप में चलाया गया। इसके अंतर्गत आपके ग्रामीण क्षेत्र, जनपद क्षेत्र और राज्य स्तर तीनों को सम्मिलित किया गया ताकि तीनों का समन्वित विकास हो सके। इस योजना को सफल बनाने के लिए भारत सरकार ने उन सभी योजनाओं को भी लागू किया जिसके अंतर्गत इसमें सहायता प्राप्त हो, जैसे कि दूध उत्पादन के बाद उसको क्या करना पड़ता है, उसको रख रखाव करना पड़ता है अच्छे तरीके से और उसको विपणन की व्यवस्था भी करना पड़ता है, यानी कि उसको बेचने के लिए बाजार की व्यवस्था, तो इसके भी व्यवस्था की गई और उसके लिए तकनीकी पूंजी विनियोग की व्यवस्था भी की गई। साथ ही इन क्रांतिकारी योजनाओं के अंतर्गत दूध देने वाले जो पशु है यानी उनके चारे की व्यवस्था ताकि और उनके जो रोग ना हो इसकी व्यवस्था किया गया, यानी कि पशुओं में बहुत सारे रोग उत्पन्न हो जाते हैं तो उनके रोगों के लिए वैज्ञानिक प्रयास किए गए और दूध की मात्रा में वृद्धि के लिए डेयरी उद्योग की स्थापना भी की गई, उनका विकास भी किया गया।
भारत सरकार द्वारा जो पशुपालक है उनको भी प्रोत्साहन दिया गया और उनको जो उत्तम किस्म के पशु नस्ल है उनको विकास करने का प्रयास किया गया। और इसके साथ ही भारत सरकार में जो ये श्वेत क्रांति प्रारंभ किया है, इसका बहुत ही अच्छा परिणाम भी मिला, जिसमें उन्नीस सौ संतानवे में दूध उत्पादन जो है 708 टन तक पहुंच गया, जिसके फलस्वरूप जो है प्रति व्यक्ति चार सौ सॉरी दो सौ चार ग्राम दूध उत्पादन हो सका, जो उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में मात्र एक सौ नब्बे ग्राम था, वो बढ़कर कितना हो गया उन्नीस सौ संतानवे में सात सौ आठ लाख टन पहुंच गया। और आज वर्तमान में भारत में दूध उत्पादन में अग्रणी देश है, यानी कि पूरे विश्व में भारत जो है क्या है, दूध उत्पादन में बहुत ही आगे है, एक उत्तम देश है, सर्वोत्तम देश है। और इसी की सफलता एवं उपलब्धि को ही श्वेत क्रांति के नाम से जाना जा रहा है। इसके पश्चात हम अध्ययन करेंगे पीली क्रांति। पीली क्रांति जो है, जो तिल तिलहनी फसल है जिनसे हमें खाद्य तेल प्राप्त होता है, उन फसलों के उत्पादन में वृद्धि के लिए प्रयास है। इन फसलों का जो उत्पादन है यह शुष्क क्षेत्र में किया जाता है, यानी कि जिन क्षेत्रों की जो मृदा जो है कम उपजाऊ होती है उन क्षेत्रों में इन फसलों को प्रोत्साहन दिया गया है। जैसे कि आपका गुजरात हो गया, आपके राज्य में राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, ये जो राज्य है ये शुष्क प्रदेश है जिसके अंतर्गत इन फसलों को प्रोत्साहन दिया गया। ये जो उत्तर प्रदेश राज्य है इसको आप काट देंगे क्योंकि ये मैदानी क्षेत्र के अंतर्गत आ जाता है, तो उत्तर प्रदेश को काट देंगे। इसके साथ ही जो अन्य राज्य है पंजाब, हरियाणा, इन राज्यों को भी इसमें सम्मिलित किया गया है, जिस जिन क्षेत्रों का जो भूमि है वो कम उपजाऊ है उनको। खाद्य तेलों में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के लिए तिलहनी फसलों के उत्पादन को प्रोत्साहित किया गया है। इसके अंतर्गत भारत सरकार द्वारा इसके परिणाम स्वरूप जो तिलहन उत्पादन है उसमें उन्नीस सौ इक्यावन बावन में मात्र अड़तालीस लाख था, जो पंचानवे छियानवे में बढ़कर चार नहीं आठ सौ अड़तालीस लाख टन हो गया। यानी कि इसमें कितने की वृद्धि हुई, लगभग हंड्रेड परसेंट वृद्धि हो गई है समझ लीजिए, क्योंकि इक्यावन बावन में कितना था, ये अड़तालीस लाख टन था, लेकिन ये क्या हो गया, पंचानवे छियानवे में बढ़कर आठ सौ अड़तालीस लाख टन हो गया। ये जो फसल है पीली क्रांति, इसके अंतर्गत शुष्क क्षेत्रों में कृषि के विकास के लिए ये योजना चलाया गया। भारत में राजस्थान, गुजरात जो है का है महत्वपूर्ण शुष्क भूमि है। इसके अतिरिक्त पंजाब, हरियाणा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक ये सभी राज्य भी शुष्क कृषि के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इन सभी में इन फसलों को प्रोत्साहन दिया गया। इसके अंतर्गत करीब लगभग आपके तीन दशमलव सत्रह हेक्टेयर करोड़ जो भूमि है उनको इसके अंतर्गत सम्मिलित किया गया है, यानी कि तीन अरब सत्रह करोड़ आपके और नौ हज़ार जो हेक्टेयर भूमि है उसको इसमें सम्मिलित किया गया है। ये सभी क्या है, शुष्क भूमि है या शुष्क क्षेत्र है, जिस क्षेत्र के अंतर्गत लगभग वर्षा भी बहुत कम होता है और उपजाऊ मिट्टी भी बहुत कम है और सामान्यतः दो तीन साल में सूखे की समस्या देखने को मिलती है, क्योंकि वर्षा यहाँ पर क्या होता है, ज़्यादा ही अनिश्चित होता है सामान्य क्षेत्रों की तुलना में, जिसकी वजह से इन क्षेत्रों में शुष्क कृषि को प्रोत्साहन दिया जा रहा है। इन क्षेत्रों में जो परेशानी है ये शुष्क भागों में कम वर्षा, अनिश्चित वर्षा, मृदा अपरदन, मृदा में पोषक तत्वों की कमी, फसलों में देरी से परिपक्वता आना, जिसके कारण प्रमुख समस्याएं यहाँ पर उत्पन्न होती हैं। इन्हीं समस्याओं को समाधान के लिए भारत सरकार ने इस क्षेत्रों में ये जो तिलहनी फसलें हैं, जिसे हम पीली क्रांति के नाम से जानते हैं, इनको इनके समाधान के रूप में यहाँ पर लागू किया। भारत सरकार द्वारा जो पीली क्रांति लागू किया गया है, ये उनके महत्वपूर्ण उद्देश्य जो वगैरह है जो लागू किया गया है ये निम्न प्रकार से है, जिसमें फर्स्ट है बीस सूत्री कार्यक्रम। इसके अंतर्गत जो शुष्क कृषि के विकास है उसको शामिल किया गया। सेकेंड में कृषि के जो शुष्क कृषि के समुचित विकास हेतु जो सिंचाई की सुविधाएं हैं उनको प्रोत्साहन दिया गया। फिर है विश्व बैंक के सहयोग से जल विभाजक कार्यक्रम का योजना जो है प्रारंभ किया गया। इसके अंतर्गत आपके महाराष्ट्र है, मध्य प्रदेश है, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, इन सभी राज्यों में लगभग पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार हेक्टेयर क्षेत्र के अंतर्गत जल विभाजन का विकास किया गया। इसके बाद है शुष्क क्षेत्रों में कम समय में तैयार होने वाले जो फसल है उनको प्रोत्साहन देना। और भारत सरकार ने जो विभिन्न पंचवर्षीय योजनाएं हैं उनके अंतर्गत भी इनको विशेष रूप से शामिल किया गया है, जिसमें आपकी सप्तम पंचवर्षीय योजना है उसमें विशेष करके शुष्क कृषि हेतु राष्ट्रीय विकास कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। इस प्रकार शुष्क क्षेत्रों में कृषि विकास को प्रोत्साहन देने हेतु पीली क्रांति योजना का प्रारंभ किया गया। इसका लिखित नोट आपको इसके डिस्क्रिप्शन लिंक में जो ब्लॉग पेज दिया है उसमें मिल जाएगा। अब हम अध्ययन करते हैं नीली क्रांति या नील क्रांति, जिसे blue revolution के नाम से जानते हैं। इसके अंतर्गत आपकी मत्स्य उत्पादन को बढ़ावा दिया गया है। मत्स्य उत्पादन में वृद्धि के लिए जो योजनाएं चलाई गई है इसे नीली क्रांति के नाम से जानते हैं। नीली क्रांति के अंतर्गत जो ग्रामीण किसान हैं, जो आपके प्रोटीन युक्त जो मछली वगैरह है उनका पालन करते हैं, उनको भी प्रोत्साहन दिया गया है।
जो नीली क्रांति है, इसका उद्देश्य है भारत में जो कृषि विभाग के अंतर्गत मत्स्य विभाग की स्थापना की गई, जिसके अंतर्गत क्या किया गया ताकि मत्स्य जो पालन करने वाले किसान हैं उनका विकास हो सके और मत्स्य उत्पादन में वृद्धि हो सके। इसके जो मत्स्य विकास है या मत्स्य उत्पादन है, इससे संबंधित जो उद्देश्य है ये चार है। इसमें मत्स्य उत्पादन संबंधित दशाओं में सुधार लाना, ताकि ग्रामीण जो किसान हैं मत्स्य उत्पादन करते हैं जो उनको ये पता नहीं होता कि किस दशाओं में मछली का उत्पादन अधिक होता है, तो इन्हीं क्षेत्रों में जो सुधार है उनके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। फिर सेकेंड है भविष्य के लिए मत्स्य संसाधनों का संवर्धन। जैसे कि आप सभी को पता है कि जनसंख्या वृद्धि जो है बहुत ही तीव्र गति से बढ़ रहा है। जो जनसंख्या 1911 में 11 से 21 में स्थिर थी, वो जनसंख्या 1921 के बाद तीव्र गति से बढ़ते गया और वर्तमान में लगभग तीन गुना अधिक हो चुका है। तो इसमें खाद्य सामग्री की जो समस्या है वो बढ़ती जा रही है। कई देशों में अभी खाद्य सामग्री की बहुत ही मुश्किलें से प्रारंभ हुई, जैसे कि आपके पाकिस्तान क्षेत्र को ही देख लीजिए, यहाँ पर खाद्य सामग्री की बहुत ही कमी है। तो इन्हीं सब समस्याओं से निपटने के लिए मत्स्य संसाधनों का संवर्धन भी आवश्यक है। फिर है मछुआरों की आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति में सुधार करने के लिए ये नीली क्रांति का प्रारंभ किया गया और मत्स्य उत्पादन और मत्स्य व्यवसाय की उत्पादकता में वृद्धि करने के लिए, क्योंकि मत्स्य क्या है, एक व्यावसायिक कृषि है जिसका तुरंत हमें लाभ प्राप्त होता है। तो इसमें वृद्धि लाने के लिए भारत सरकार ने इस नीली क्रांति को प्रारंभ किया। भारत में मत्स्य उत्पादकता में वृद्धि होते हुए मत्स्य पालक एजेंसी का विकास किया गया और मत्स्य बीज विकास राष्ट्रीय कार्यक्रम चलाया गया, जलाशयों में मत्स्य विकास कार्यक्रम और मत्स्य कृषक विकास संस्थान प्रयास किया गया। इन सभी संस्थाओं की स्थापना की गई। इसके अलावा जो ग्रामीण स्तर है वहाँ पर जवाहर रोजगार योजना के अंतर्गत मत्स्य पालन को प्रोत्साहन दिया गया, जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है, जो भूमिहीन किसान है उनको पट्टे पर जलाशयों को दिया जाता है। जैसे कि आपको पता होगा कि आपके गांव में जो समूह बना होगा उनको तालाबों को कुछ मनरेगा के अंतर्गत या कुछ पैसों में दो साल तीन साल के लिए मत्स्य पालन के लिए दिया जा रहा है। उसी प्रकार ये जो योजना है उसी प्रकार है। तो इसमें कुल मिलाकर के आपके जो ग्रामीण क्षेत्र है उनको बहुत ही अधिक लाभ प्राप्त हुआ है। तो ये हो गया आपके श्वेत क्रांति, पीली क्रांति और नीली क्रांति। यदि आपको किसी और भी टॉपिक पर नोट या किसी भी प्रकार की ऑनलाइन क्लास चाहिए तो कमेंट जरूर करेंगे। धन्यवाद।